अभी इस video में हम अभाज्य गुणनखंड विधि से वर्गमूल निकालना सीखेंगे, यानी प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। तो आप इस video को पूरा देखिए। दोस्तों, इसके लिए आपको अपने प्राइम नंबर याद करने पड़ेंगे। आपके प्राइम नंबर कुछ मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, दो, तीन, पाँच, सात, एक से लेके दस तक। उसके बाद आपका ग्यारह से बीस तक, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस। देखिए एक से दस तक भी चार है और ग्यारह से बीस तक भी चार है। उसके बाद आगे आपका तेईस इस प्रकार से यह चलता रहेगा। देखिए यहाँ पर पहला हमने उदाहरण लिया है, हम अंडरूट तीन सौ इकसठ निकालेंगे। तो इसमें आपको करना क्या है, उस प्राइम नंबर का यहाँ पर भाग देना है जिसका इसमें कंप्लीट भाग चला जाए। तो दोस्तों आप यहाँ पर दो से ट्राई करेंगे और दो से भाग होने, होने का नियम मैं आपको बता देता हूँ, जो कि आपके बहुत जगह काम आएगा। किसी यदि संख्या का इकाई अंक आपका जीरो, दो, चार, छः, आठ इनमें से कोई है तो वो दो से आपकी कंप्लीट डिवाइड होगी, अन्यथा नहीं। यहाँ पे ध्यान किसका रखा जाता है, कंप्लीट डिवाइड होना जरूरी है। उसके बाद तीन का क्या नियम है, ऐड करने पर जो आपका नंबर आया है, देखिए हिंदी में लिख देता हूँ, ठीक है, योग, योग करने पर जो आपका नंबर आया है इन सबको जोड़ेंगे, वो आपका तीन से यदि पूर्णतः भाग हो रहा है तो इसका मतलब वो आपका संख्या भी तीन से पूर्णतः विभाजित होगी। पाँच का क्या नियम है, पाँच का नियम है दोस्तों आपका किसी का लास्ट अंक जीरो पाँच ऐसा हो तो वो पाँच से विभाज्य होगी। और बाकी आगे देखिए सात और ग्यारह के इस प्रकार का आपको खूब सारे नियम मिलते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं दो की देखूँ तो नहीं हो रहा है, तीन का देखते हैं। देखिए इनको ऐड करेंगे तो ये आपका दस आएगा, दस आपका तीन से कंप्लीट डिवाइड नहीं होता है, पाँच से भी नहीं हो रहा है। इस प्रकार से सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह सबसे हम चेक करेंगे, लेकिन किसी से नहीं होगा, उन्नीस से जाकर होगा। जब उन्नीस का मैं इसमें भाग देता हूँ, उन्नीस का मैंने भाग दिया तो यहाँ पर उन्नीस दो कितना होता है, अड़तीस होता है, जो कि छत्तीस से ज़्यादा इन एक बार भाग जाएगा। उसके बाद आपका यहाँ पर हम माइनस करते हैं तो आपको यहाँ पर मिलता है सात और यहाँ पर एक।
ये जो आगे का है यहाँ ले आएँगे। अब देखिए एक सौ इकहत्तर आ गया, उन्नीस को नौ गुणा करते हैं तो उस समय आपका कितना आता है, एक सौ इकहत्तर आता है। देखिए माइनस करेंगे यहाँ पर तो जीरो आ गया, यानी रिमाइंडर आपका जीरो आ रहा है, कंप्लीट डिवाइड हुआ। जितने उन्नीस का भाग किया, जितनी बार आपका भाग गया, कितना उन्नीस बार गया, इसको हम इसके नीचे लिखते हैं। ऐसा समझिए हमने भाग किया, कितनी बार गया, उन्नीस बार। अब देखिए उन्नीस आपका खुद प्राइम नंबर है तो इसमें उन्नीस का ही भाग जाएगा। तो यहाँ पर तीन सौ इकसठ के आपके प्राइम फैक्टर क्या आ गए दोस्तों, उन्नीस मल्टीप्लाई उन्नीस आ गए। आपको यहाँ पे क्या निकालना है, इसका अंडरूट निकालना है। तो अंडरूट में आप क्या करते हैं, समान संख्या का जोड़ा बनाते हैं और उस जोड़े से उसको एक बार बाहर ले लेते हैं। तो तीन सौ इकसठ का आपका अंडरूट का वैल्यू कितना आया है, उन्नीस निकल कर आया है। अब ऐसा क्यों होता है, ध्यान से समझिए। उन्नीस मल्टीप्लाई उन्नीस का मतलब क्या है, उन्नीस का स्क्वायर, समझ आ गया। और यहाँ पर इसका देखिए क्या है अंडरूट, तो हम जानते हैं कि स्क्वायर और अंडरूट कट जाता है तो बाहर आपका क्या आ जाएगा, उन्नीस आ जाएगा। देखिए तीन सौ इकसठ का मतलब क्या है, उन्नीस मल्टीप्लाई उन्नीस यानी उन्नीस का स्क्वायर, और तीन सौ इकसठ का अंडरूट का मतलब क्या, उन्नीस का स्क्वायर का अंडरूट, ऐसा समझिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। अगला है दोस्तों बारह सौ पच्चीस का अंडरूट निकालना। तो हम क्या करते हैं, इसके गुणनखंड करते हैं। देखिए तो यहाँ पर मैं दो का देखूं तो देखिए दो का कंप्लीट भाग होने के लिए मुझे क्या चाहिए, इसका इकाई अंक यानी इसका जो लास्ट अंक है वो जीरो दो चार छः आठ ये चाहिए। तो ये तो नहीं है इनमें से कोई भी, यानी दो का तो हमें ट्राई नहीं करना है, रिमाइंडर आएगा और हमें यहाँ पे उस नंबर से डिवाइड करना होता है जिससे कि कंप्लीट डिवाइड हो। तीन के पास आएंगे तो हम क्या करेंगे, इन सब का योग करेंगे। तो इनका चलिए योग करते हैं, कितना आ रहा है, सात नौ एक दस, तीन का भी नहीं हो रहा, पाँच का हो जाएगा। देखिए पाँच के लिए नियम क्या है, जीरो और पाँच होना चाहिए। तो मैं इसमें पाँच का जब भाग देता हूँ तो आपका कितना, दो बार चला गया, उसके बाद चार बार चला गया, उसके बाद पाँच बार चला गया, ठीक है। अब दोबारा इसमें हम किसका देखेंगे, पाँच का भाग जा रहा है नहीं जा रहा है, पाँच का भाग जा रहा है, पाँच का भाग दिया, चार बार चला गया, नौ बार चला गया। अब आगे आपका उनचास, पाँच का भाग नहीं जाएगा तो आगे कौन बैठा है आपका, सात, उसके पास जाएंगे।
अब देखिए हम ऐसा क्यों करते हैं, उस बात को समझिए। हम ऐसे स्टेप आगे क्यों बढ़ते हैं? ऐसा ही तो हम नहीं करते हैं कि कोई भी रैंडमली ले लेते हैं, ऐसा क्यों नहीं करते हैं? उसका एक कारण है। जैसे पाँच का यहाँ पे भाग जाना बंद हो गया है, इसका मतलब आगे कहीं भी पाँच का भाग नहीं जाएगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपका कोई भी नंबर तभी डिवाइड होता है जब उसमें वो नंबर जिसका आप डिवाइड कर रहे हैं, यानी जिसका भाग दे रहे हैं, वो फैक्टर के रूप में। तो अब देखिए ये जो उनपचास इसमें पाँच का फैक्टर नहीं है, पाँच के फैक्टर इसमें थे इसमें थे, तो ऐसे स्टेप बाय बढ़ते बढ़ते हमने पाँच के फैक्टर ख़त्म हो गए अब। ठीक है, चलिए या ऐसे समझ लीजिए, ऐसे स्टेप बाय स्टेप भाग देना है। ठीक है, अब देखिए सात का भाग देते हैं तो कितनी बार जाता है दोस्तों? सात बार। सात में सात का ही भाग जाएगा आपका, क्या है? प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्या है। तो देखिए यहाँ पर 1225 के मेरे पास जो गुणनखंड है वो क्या आ गया? पाँच दो बार आया है, उसके बाद सात दो बार आया है। अब अंडरूट का वैल्यू निकालना मैंने आपको कैसे बताया कि आप क्या करेंगे, यहाँ पे समान संख्या को एक साथ लेंगे और उसमें से एक बार बाहर ले लेंगे। ये कितना बन जाता है दोस्तों आपका? पैंतीस बन जाता है। तो यहाँ पे इसका Square root का वैल्यू आपके पास कितना निकल कर आया है? पैंतीस निकल कर आया है। और Square root को हिंदी में क्या कहते हैं? वर्गमूल कहते हैं। अगला हमारा है दोस्तों यहाँ पर यह है। तो हम क्या करेंगे, अपने अभाज्य गुणनखंड करना शुरू करेंगे। तो मैं इसको लिखता हूँ और उसके बाद यहाँ पर दो का भाग दूंगा। देखिए दो का भाग जाएगा क्योंकि इसका इकाई अंक क्या है आपका, देखो यहाँ पर दो का जो भाग का नियम है उसमें से छः है। तो इसमें मैं दो का भाग देता हूँ तो कितना, दो बार चला गया, जीरो आ गया, उसके बाद चार बार आठ बार चला गया। अगेन इसमें दो का भाग जाएगा, एक बार जाएगा, ठीक है, उसके बाद जीरो दो बार गया और चार बार। अगेन मैं भाग देता हूँ तो पाँच बार गया, एक बार गया, दो बार। अगेन दो का भाग जाएगा, कितना, दो बार गया, जीरो और आपका, सॉरी मैं यहाँ पे मैं फास्ट बोल गया, कितना, पाँच बार और छः, अब सही बोला हूँ। अब देखिए दोबारा हम दो का भाग देंगे, यहाँ पर एक बार गया, यहाँ पर दो बार गया, यहाँ आठ बार गया, फिर दोबारा मैं दो का भाग दूंगा, कितना, छः बार गया, चार बार गया, फिर दोबारा दो का भाग दूंगा, ठीक है, यहाँ पे कितनी बार गया, तीन बार गया, दो बार गया, फिर दोबारा दो का भाग दूंगा, एक बार गया, छः बार गया, फिर दोबारा दो का भाग दूंगा, कितना, आठ बार गया, आठ में दो का भाग दूंगा, कितना, चार बार गया, फिर दो का भाग दूंगा, कितना, दो बार गया, दो में दो का भाग दूंगा, एक बार गया, लास्ट एक आए जब मतलब आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पर हम चार हज़ार निन्यानवे का अंडरूट देखिए डायरेक्ट लिखेंगे, क्योंकि फैक्टर काफ़ी सारे हैं, लिखेंगे तो आपका बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। करना क्या है, समान संख्या का यहाँ पर आपको इस प्रकार से यहीं पर फैक्टर में ही जोड़ा बना देना है, ओके। और प्रत्येक जोड़े से यहाँ पर उसको एक बार बाहर ले लेना है। तो इस जोड़े से आ गया बाहर, इस जोड़े से आ गया, इस जोड़े से आ गया, इस जोड़े से आ गया और इस जोड़े से आ गया, और ये आपका अंतिम जोड़ा है। अब इनका हम करते हैं मल्टीप्लाई। देखिए यहाँ पर दो मल्टीप्लाई दो चार, चार मल्टीप्लाई दो आठ, आठ मल्टीप्लाई दो सोलह, सोलह मल्टीप्लाई दो बत्तीस, बत्तीस मल्टीप्लाई दो चौंसठ। तो आपका इसका अंडरूट का वैल्यू कितना निकल कर आया है, आपका यहाँ पर चौंसठ निकल कर आया है। समझ आ गया? यह रहता दोस्तों आसान सा तरीका। और किसी को भाग करने में दिक्कत आ रही है तो इसे साइड में लिख के भाग कर लेना चाहिए। जैसे हम इसमें भाग करेंगे जब आपका, तो कितनी बार जाएगा, इतनी बार जाएगा। जितनी बार जाता है उसको हम यहाँ लिखते हैं। ऐसा समझिए भाग किया, कितनी बार गया उसको यहाँ लिखा। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। हमने इसका आपका निकालना है वर्गमूल। तो हम क्या करते हैं, देखो एक आसान सा काम करते हैं, इसके अपने अभाज्य गुणनखंड करना शुरू करते हैं। दो का भाग दूंगा, छः बार गया, उसके बाद चार बार गया, आठ बार गया, अगेन दो का भाग दूंगा, तीन बार गया, दो बार गया, चार बार गया, अगेन दो का भाग दूंगा, एक बार गया, छः बार गया, दो बार गया, अगेन दो का भाग दूंगा, आठ बार गया, एक बार गया। अब देखिए आगे मेरा यहाँ पर दो का भाग नहीं जा रहा है, क्योंकि दो का भाग जाने का नियम क्या है, जीरो दो चार छः आठ, यह होना चाहिए आपका इकाई अंक। यहाँ पर एक है। यहाँ पे भाग जाने का मतलब है कि आपका कंप्लीट भाग जाना चाहिए। ऐसे भाग तो जाएगा लेकिन रिमाइंडर आ जाएगा, तो रिमाइंडर वाला हमारा यहाँ चलेगा नहीं। हमारा तो यहाँ पे वही चलेगा जिसका कंप्लीट भाग जा रहा हो, पूर्णतः विभाजित हो। तो मैं जाऊँगा तीन के पास, तो तीन का क्या नियम है, इनको ऐड करेंगे तो नौ आ रहा है, नौ तीन से पूर्णतः विभाज्य यानी ये भी होगा। तो तीन का जब मैं इसमें भाग देता हूँ तो एक त्रि त्रि बे त्रि छः दो बार चला गया, उसके बाद आपका सात बार चला गया। अगेन तीन का भाग जाएगा, देखिए यह कितना है, इनका जोड़ देना दो प्लस सात नौ है, नौ में जाता है तीन का भाग। इसमें देखिए आपका नौ बार चला गया। अगेन मैं तीन का भाग दूंगा, नौ में तीन बार चला गया, तीन में तीन का भाग दिया, एक बार चला गया। तो यहाँ पर हमें क्या चाहिए, इसका अंडरूट का वैल्यू चाहिए। तो हम क्या करते हैं, समान संख्या का जोड़ा बनाते हैं। देखिए एक जोड़ा बनाया ये दो का, तो दो बाहर ले लिया। दूसरा जोड़ा अगेन दो का बन रहा है, इससे दो को एक बार बाहर ले लिया।
उसके बाद अगला जोड़ा आपका तीन का बन रहा है तो इससे मैंने तीन को एक बार बाहर ले लिया। अगला जोड़ा अगेन तीन का बन रहा है, मैंने तीन को एक बार बाहर ले लिया। अब इनका गुणा कर देते हैं। देखिए तीन गुणा तीन नौ होता है और दो गुणा दो चार होता है। नौ गुणा चार कितना? आपका छत्तीस। तो इसका वैल्यू कितना निकल कर आया अंडर रूट का? छत्तीस निकल कर आया है। किसके द्वारा? अभाज्य गुणनखंड के द्वारा। तो दो का पूरा भाग उन संख्याओं में जाता है जिसका इकाई अंक आपका इनमें से कोई एक हो। यहाँ पर मैंने भाग के नियम लिख रखे हैं, पूर्णतः विभाजित होने के नियम। ज़ीरो, दो, चार, छः, आठ। देखिए इसका यूनिट डिजिट क्या है? वन, यानी दो का इसमें कंप्लीट डिवाइड नहीं होगा। तो मैं तीन के पास जाता हूँ। तीन का हमारा नियम क्या होता है? इन सब का यदि योग करें और जो योग आ रहा है वो तीन से कंप्लीट डिवाइड हो रहा है तो यह भी आपका कंप्लीट डिवाइड होगा। ऐसा मैं क्यों बता रहा हूँ नियम आपको, आपका इससे टाइम बचेगा। तो चलिए योग करते हैं। ये कितना हो गया? दस और अट्ठारह, उन्नीस नहीं हो रहा है, पाँच से भी नहीं हो रहा है। और यहाँ पर ये आपका किससे? पाँच का नियम होता है ज़ीरो और पाँच आपका यूनिट डिजिट होना चाहिए। सात की बात करते हैं, देखिए सात का डिवाइड करके चेक करते हैं। सात का जब मैं डिवाइड करता हूँ तो यहाँ पे एक बार चला जाता है, उसके बाद अगेन आपका एक बार जाएगा, उसके बाद अट्ठावन आ गया, कितना आठ बार चला गया, और आपका उसके बाद इक्कीस यानी कितना तीन बार चला गया। सात का जाएगा, देखिए सात का यहाँ पे कितना एक बार गया, रिमाइंडर आया आपका एक, और ये बारह, बारह में अगेन आपका एक बार गया, कितना पाँच आया, अट्ठावन हो गया, सातों आठा छप्पन होता यानी आठ बार गया, कितना दो आएगा और ये इक्कीस आएगा, इसमें तीन बार चला गया। ठीक है, अगेन फिर दोबारा देखते हैं कि सात का जाएगा या नहीं जाएगा। तो चलिए देखते हैं सात का जा रहे नहीं जा रहे। यहाँ पे देखो आपका कितना एक बार गया, चलिए यहीं लिख देते हैं, यदि जाएगा तो ठीक है, नहीं तो वाइप कर देंगे उसको। यहाँ पर आपका एक बार जा रहा है, कितना चार आ गया और ये अड़तालीस हो गया, सात संग बयालीस, इसमें से बयालीस जाएगा, कितना आएगा आपका छः आएगा और तिरसठ, नौ बार जाएगा। अब आप पहुंच गए हैं किस पर दोस्तों, यहाँ पे 169 पर, और 169 हम जानते हैं क्या होता है, तेरह का स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे इसमें तेरह का ही डिवाइड होगा, ये बात आप कंफर्म कर लीजिए। ग्यारह का भी नहीं जाएगा, तेरह का जाएगा, ठीक है। और डिवाइड में दिक्कत आ रही है तो साइड में डिवाइड करके चेक कर लेना चाहिए। देखिए ऐसे डिवाइड करते हैं हम, तेरह का डिवाइड किया, कितना एक बार गया, तीन आ गया, उनचालीस हो गया, उनचालीस में तेरह का तीन बार गया, और देखिए रिमाइंडर जीरो आ रहा है, कंप्लीट डिवाइड हो रहा है। कितना बार जा रहा है दोस्तों आपका तेरह का इसमें डिवाइड करें तो आपका तेरह बार जा रहा है। जितनी बार जाता है वो हम इसके नीचे लिखते हैं।
अब देखिए इसमें तेरह आपका क्या है, प्राइम नंबर है, यानी अभाज्य संख्या है, तो इसमें खुद का ही जाएगा। तो यहाँ पर इसके आपके गुणनखंड हमने किया अभाज्य गुणनखंड, तो हमारे पास गुणनखंड क्या आए हैं इनको हम यहाँ पर लिखते हैं। देखो सात मल्टीप्लाई सात आया है, उसके बाद आपका तेरह मल्टीप्लाई तेरह आया है। हमें क्या चाहिए, इसका अंडरूट का वैल्यू चाहिए। तो देखिए बिल्कुल सिंपल होता है अंडरूट का वैल्यू निकालना। यहाँ पर आप समान संख्या का ग्रुप बनाते हुए चलिए, दो संख्या को एक साथ लेकर सात का सात के साथ बनाएं और फिर उसको एक बार यहाँ पर बाहर ले लीजिए। यहाँ से तेरह आएगा और इनका मल्टीप्लाई कर दीजिए। कितना आ रहा है दोस्तों यहाँ पर आपका 91 आ रहा है, जो कि इसके अंडरूट का वैल्यू है। अब हमने ऐसा क्यों किया उस बात को आपको समझना ज़रूरी है। यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ऐसा इसीलिए किया। देखिए यहाँ पे इसका मतलब क्या है, इन सब का मल्टीप्लाई, यानी इन, इन प्राइम नंबर का मल्टीप्लाई। तो सात मल्टीप्लाई सात को हम क्या लिख सकते हैं, सात का स्क्वायर लिख सकते हैं। तेरह मल्टीप्लाई को हम तेरह का स्क्वायर लिख सकते हैं। और हम जानते हैं कि जब मल्टीप्लाई में संख्याएं हैं और उनका अंडरूट है तो हम उस अंडरूट को क्या लिख सकते हैं दोस्तों, उनका अलग अलग अंडरूट लिख सकते हैं। समझ आ गया। और अब हम यह जानते हैं कि अंडरूट का मतलब क्या होता है। अंडरूट का मतलब होता है दोस्तों, ये आपका ये वैल्यू तो आ गया, ठीक है। अब थोड़ा मैं डिटेल से बताता हूँ आपको ताकि आपके काम आएगा फ्यूचर में। अंडरूट का मतलब होता है दोस्तों पावर हाफ। अंडरूट का मतलब होता है पावर हाफ। तो यहाँ तेरह का स्क्वायर का पावर हाफ। और हम जानते हैं कि पावर की पावर मल्टीप्लाई होती है, two multiple one by two क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है। आपके पास कितना बचता है यहाँ से सात बचता है, यहाँ से तेरह बचता है। ओके, और ये तो देखिए थोड़ा एक्स्ट्रा चीज़ हो गया। बच्चों को समझाने के लिए क्या करते हैं, हम समान संख्या का जोड़ा बनाएंगे और जोड़े से प्रत्येक संख्या को एक बार बाहर ले लेंगे। आपको भी इस तरीके से दिक्कत आ रही तो ऐसे समझिए। ध्यान क्या रखना है, जोड़ा समान संख्या का ही बनेगा, सात का सात के साथ, तेरह का तेरह के साथ, क्योंकि सात मल्टीप्लाई सात ही तो इसको होगा, तेरह मल्टीप्लाई सात तो तेरह मल्टीप्लाई सात ही रहेगा, यानी ऐसी कंडीशन वो आपका साइड में अंडरूट में ही रह जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। तो यहाँ पर इसका वैल्यू कितना निकला दोस्तों आपका 91 निकला है। अगला एग्जाम्पल आपका यह है, तो इसको ध्यान से समझते हैं। देखो इसके हम गुणनखंड करना शुरू करते हैं। हम आते हैं अपने भाग के नियमों पर। ये आपके देखिए ज़्यादा डिफिकल्ट नियम नहीं है, पाँच छठी के नियम है, ठीक है, जो कि मैंने वहीं से पढ़े हैं। तो यहाँ पर देखिए आपका यूनिट डिजिट हम देखते हैं क्या है, यहाँ पर देखिए सिक्स है, यानी आपका दो का इसमें कंप्लीट डिवाइड होगा। तो दो का मैं डिवाइड कर रहा हूँ तो यहाँ पे कितना तीन बार चला गया, उसके बाद पाँच बार चला गया, ठीक है, अगेन दो बार चला गया, आठ बार चला गया। और डिवाइड करने में दिक्कत है तो आप क्या करेंगे, इसे साइड में लेंगे और इसमें जब दो का डिवाइड करेंगे, पूरा प्रोसेस करेगा तो आपका इतनी बार ही जाएगा, ठीक है। जितनी बार जाता है हम उसको इसके जस्ट नीचे लिख देते हैं। ऐसा समझिए, दो का डिवाइड किया, कितनी बार गया, इतनी बार गया, ठीक है। अब देखिए दोबारा हम इसमें दो का डिवाइड करते हैं, कितना, एक बार चला गया, उसके बाद आपका सात बार चला गया, छः बार चला गया, चार बार चला गया। दोबारा दो का डिवाइड करते हैं, कितना, आठ बार चला गया, आठ बार, दो बार। दोबारा दो का डिवाइड करते हैं, चार बार, चार बार, एक बार चला गया। अब इसमें आपका दो का डिवाइड नहीं होगा, यहाँ से नियम से भी पता लग रहा है और आप खुद चेक कर सकते हैं। अब हम दो का जब डिवाइड होना बंद हो जाएगा तभी हम तीन पे जाएंगे। जब तक दो का डिवाइड हो रहा है, अगेन अगेन दो का डिवाइड हम करते रहेंगे। तीन का डिवाइड का नियम देखते हैं ताकि हमारा टाइम बचे। इन सब का योग करने पर जो आ रहा है वो तीन से कंप्लीट डिवाइड होने वाला होना चाहिए। तो योग करें, नौ आ रहा है, नौ तीन से डिवाइड होता है, यानी ये भी होगा। तीन का डिवाइड किया, एक बार गया, उसके बाद चार बार गया और आपका सात बार गया। अगेन देखिए ये आपका तीन से डिवाइड हो रहा है, तीन का डिवाइड किया, कितना, चार बार गया और नौ बार गया, कितना आ गया, उनचास। और उनचास हम जानते हैं क्या होता है, सात का स्क्वायर होता है, यानी सात से डिवाइड होगा। किसी प्राइम नंबर का यदि स्क्वायर है तो वो उस प्राइम नंबर खुद से ही डिवाइड होता है, क्योंकि डिवाइड होने के लिए आपके पास क्या चाहिए, वो नंबर जिससे आप डिवाइड कर रहे हो वो उसके फैक्टर के फॉर्म में होना चाहिए। तो यहाँ पे फैक्टर के फॉर्म में होता है तो क्या होता है, वो आपका कट जाता है। कितनी बार जाता है डिवाइड आपका, सात बार जाता है। ये आपका ऐसे डिवाइड होने का जो तरीका है ना, वो इसके अंदर में ये प्रोसेस होता है, ये बता रहा हूँ मैं। तो देखिए, या ऐसे समझ लीजिए, हमने उनचास में सात का भाग किया, कितनी बार गया, सात बार गया। जितनी बार जाता है हम इसको यहाँ लिख देते हैं। अब इसमें सात का भाग देंगे तो एक बार आ गया। जब लास्ट में आपका एक आएगा मतलब प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब हमें क्या लिखना है, इसके अंडरूट का वैल्यू, जिसके हमने यहाँ पर अभाज्य गुणनखंड किए हैं। तो आप क्या करो, दो संख्या का जोड़ा बनाते हुए उसमें से उसको एक बार बाहर ले लो। दो का दो के साथ एक बार बाहर ले लिया, उसके बाद अगेन दो का दो, दो के साथ बन रहा है, एक बार बाहर ले लिया। तीन का तीन के साथ बन रहा है, एक बार बाहर ले लिया। उसके बाद देखो सात का सात के साथ बन रहा है, एक बार बाहर ले लिया। इनका गुणा करते हैं तो यहाँ पे आपका सात थ्री इक्कीस और ये कितना बनेगा, दो मल्टीप्लाई चार, तो हम मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ रहा है दोस्तों आपका, यहाँ पे 84 निकल कर आ रहा है। तो इसके अंडरूट का वैल्यू कितना आ गया आपका, चौरासी आ गया। किसके द्वारा, आपके अभाज्य गुणनखंड विधि के द्वारा। video कैसा लगा कमेंट कर बताएं। अगले video में फिर मिलते हैं। ऐसा मैं video के लास्ट में बोलता हूं, लेकिन अभी ये आपका कौन सा एग्जाम्पल हुआ है, दूसरा एग्जाम्पल हुआ है। अभी हमें दो एग्जाम्पल और करने हैं, यानी चार एग्जाम्पल को मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था, तो उस बात को हम रखेंगे। आगे देखिए आपका आसान है यहाँ पर सात सौ चौरासी, तो इसके देखिए बहुत फटाफट हो जाएंगे। दो का भाग दिया कितना, तीन बार, उसके बाद नौ बार, दो बार, अगेन दो का भाग दिया एक बार, और अगेन नौ बार, और छः बार दो का भाग दिया कितना, अगेन नौ बार, और आठ बार दो का भाग दिया कितना, चार बार, नौ बार। इसमें किसका जाएगा, सात का जाएगा, सात में आ, इसमें सात का दिया कितना, सात बार गया, सात में सात का एक बार। प्रोसेस कंप्लीट हो गया। आपके इसका अंडरूट का वैल्यू क्या निकल कर आया, देखिए जोड़ा बनाते हैं, दो का दो के साथ जोड़ा, इससे हमने एक बार बाहर ले लिया। उसके बाद अगेन दो का दो के साथ जोड़ा, इसको अगेन यहाँ पे दो को इस जोड़े से एक बार बाहर ले लिया, और यहाँ पर सात का सात के साथ जोड़ा, तो हमने सात को एक बार बाहर ले लेना है। इनका मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ रहा है आपका, अट्ठाईस आ रहा है, यानी सात सौ चौरासी का अंडरूट का वैल्यू आपका प्राइम फैक्टर से अट्ठाईस निकल कर आया है। यह आपका इस video को लास्ट एग्जाम्पल यानी एग्जाम्पल नंबर चार। तो देखिए इसको मैं डिवाइड करता हूँ, दो का नहीं जा रहा है, मैं तीन का चेक करूँगा। इनको देखिए हम ऐड करते हैं तो कितना हो रहा है ये सोलह अट्ठारह, यानी तीन का जाएगा। अट्ठारह क्या होता है, तीन से डिवाइड होता है, तो ये भी होगा। तो कितना बार, दो बार गया, चार बार गया, तीन बार गया। अगेन इसको भी चेक करते हैं क्या होगा। तो यहाँ पे सात दो नौ, हाँ होगा। तीन का किया तो तीन आठ चौबीस और एक, अगेन तीन का जाएगा कितना, दो बार और सात बार, अगेन तीन का जाएगा कितना, नौ बार, तीन में तीन का तीन बार, और फिर तीन में तीन का एक बार। हमें क्या निकालना है दोस्तों, यहाँ पर इसके अंडरूट की वैल्यू निकालना है। तो देखिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर समान संख्या का जोड़ा बनाते हैं, एक बार बाहर ले लेंगे उससे, ओके, इनका मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास कितना आ रहा है दोस्तों, सत्ताईस निकल के आ रहा है। यानी यहाँ पे सात सौ उनतीस का अंडरूट यानी वर्गमूल का वैल्यू कितना आ गया, सत्ताईस आ गया। ये आपके चार एग्जाम्पल किए। video कैसा लगा कमेंट कर बताएं। भाग कंप्लीट जाना चाहिए, यानी आपका रिमाइंडर जीरो आना चाहिए। तो देखिए दो का दो से कोई भी संख्या कब कंप्लीट डिवाइड होती है उसका नियम है।
तो उस नियम को आप याद करके अपना टाइम बचा सकते हैं, कैलकुलेशन की स्पीड बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर इसका यूनिट डिजिट यदि जीरो, दो, चार, छः, आठ इनमें से कोई है तो दो से कंप्लीट डिवाइड होगा, अन्यथा नहीं। तो इसमें देखिए एक है, मतलब दो से या डिवाइड नहीं होगा, तो हम थ्री के पास चले जाएंगे। देखिए थ्री का क्या नियम है, इनका सब का जब हम योग करते हैं तो जो योग आ रहा है वो थ्री से डिवाइड होना चाहिए। तो इनका योग कितना आ रहा है देखो, four plus four eight plus one nine, जो कि थ्री से डिवाइड होगा, मतलब ये आपका थ्री से डिवाइड होगा। देखिए इसको हम थ्री से डिवाइड करते हैं, वन टाइम चला गया, उसके बाद आपका फोर टाइम चला गया, उसके बाद आपका सेवन टाइम चला गया। और देखिए रिमाइंडर क्या आया यहाँ पर आपका जीरो आया, सेंसपल क्या आया, जीरो आया। इसका मतलब क्या हुआ, ये थ्री से आपका कंप्लीट डिवाइड हुआ है। जितने टाइम डिवाइड होता है वो हम इसके नीचे लिखेंगे। इसको आप ऐसा समझिए, थ्री का डिवाइड किया, कितने टाइम हुआ, एक सौ सैंतालीस बार हुआ, यानी तीन का भाग दिया चार सौ इकतालीस में एक सौ सैंतालीस बार गया। अब इसमें दोबारा हम देखेंगे तीन का भाग जा रहा है, तो ये लो मैं तीन का भाग देता हूँ। अब की बार कितना यहाँ पर आपका चार बार गया, उसके बाद नौ बार गया। अब उनपचास आ गया, उनपचास में हम जाते हैं, हम जानते हैं कि अब यहाँ पे चेक करें तो तीन का नहीं जा रहा है, पाँच का भाग जाने का नियम होता है, जीरो और पाँच आपका यूनिट डिजिट होना चाहिए, पाँच का भी नहीं जा रहा तो मैं सात के पास गया, सात का इसमें भाग जा रहा है आपका सात बार। फिर सात देखिए आपका अभाज्य संख्या तो उसमें सात का ही जाएगा। ये इस प्रकार से आपके अभाज्य गुणनखंड हो गए, ठीक है। ये होने के बाद हमारा Square root की बात करते हैं। देखिए Square root कैसे निकाला जाता है उसको ध्यान से समझते हैं। इसके गुणनखंड क्या आए हमारे पास चार सौ इकतालीस के, तीन मल्टीप्लाई तीन, सात मल्टीप्लाई सात। अब आप क्या करो यहाँ पर इसके अंडरूट निकालने के लिए दो संख्याओं का जोड़ा बनाओ और प्रत्येक जोड़े से इसको एक बार बाहर लिख दो। जोड़ा क्या बनेगा, तीन का तीन के साथ बनेगा, सात का सात के साथ बनेगा, यानी समान संख्याओं का बनाना है। तो तीन गुणा तीन से एक बार बाहर आ जाएगा, सात गुणा सात से एक बार सात बार आ जाएगा। इसका मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ रहा है, इक्कीस आ रहा है। ये आ गया दोस्तों आपका चार सौ इकतालीस का वर्गमूल का मान, ठीक है। अब ये ऐसे क्यों हुआ, इसको इसको भी हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं ताकि आपके इन फ्यूचर काम आए।
देखिए यहाँ पर हम इसको अंडरूट में ले लेते हैं। देखो अंडरूट में इसका वैल्यू रखते हैं। तीन गुणा तीन कितना होता है? तीन का स्क्वायर होता है। सात गुणा सात कितना होता है? सात का स्क्वायर होता है। अब हम जानते हैं कि अंडरूट में यदि दो संख्याएं मल्टीप्लाई में है तो उनका अलग अलग अंडरूट लिया जा सकता है। अब देखिए जो अंडरूट और स्क्वायर होता है वो एक दूसरे को काट देते हैं। तो यहाँ पर जब ये दोनों एक दूसरे को काट देंगे तो आपके पास कितना तीन आएगा, यहाँ पर कितना सात आएगा। अब काटते क्यों उसको भी मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या है, तीन का स्क्वायर। अंडरूट का मतलब क्या होता है, उसकी पावर हाफ, और हम जानते हैं कि पावर की पावर क्या होती है, मल्टीप्लाई होती है। तो यहाँ पे two multiply one by two, देखो टू से टू कैंसिल हो गया, तीन की पावर कितनी आ गई, एक आ गई, यानी कितना आ गया, तीन आ गया। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल आगे मूव करते हैं। यहाँ पर एक हज़ार चौबीस की हम बात करेंगे। तो देखिए बिल्कुल आसान है। हम क्या करते हैं, इसके आपके प्राइम फैक्टर करना शुरू करते हैं। देखिए प्राइम फैक्टर कर रहे हैं हम, तो हमने देखा इसका यूनिट डिजिट क्या है, चार। देखिए दो से क्या होगा, डिवाइड होगा। तो मैंने इसको दो से डिवाइड किया, कितनी बार, पाँच बार हो गया। उसके बाद एक बार हो गया, दो बार हो गया। अगेन ये दो से डिवाइड होगा, दो बार हो गया, पाँच बार हो गया, छः बार हो गया। अगेन दो से डिवाइड किया, एक बार हो गया, दो बार हो गया, आठ बार हो गया। अगेन मैंने दो से डिवाइड किया, छः बार हो गया, चार बार हो गया। अगेन दो से डिवाइड किया, कितना, सॉरी तीन बार हो गया, दो बार हो गया। अगेन दो से डिवाइड किया, छः बार हो गया, एक बार हो गया, छः बार हो गया। अगेन दो से डिवाइड किया कितना, आठ बार हो गया। अगेन दो से डिवाइड किया कितना, चार बार। चार को दो से डिवाइड किया कितना, दो बार, और दो आपका दो से एक बार डिवाइड होगा। ये आ जाते हैं यहाँ पर एक हज़ार चौबीस के आपके फैक्टर। अब आपको तो क्या चाहिए, इसका अंडरूट चाहिए। तो अंडरूट में आप क्या करते हैं, समान संख्या का जोड़ा बनाते हैं और प्रत्येक जोड़े से यहाँ पे उसको एक बार बाहर ले लेते हैं। तो यहाँ से आपका ये आ गया। उसके बाद आगे देखिए अगेन, उसके बाद देखिए अगेन यहाँ पे अगेन बन रहा है। उसके बाद देखिए ये दो और ये दो मिलकर अगेन बनाएंगे, ये आ जाता है। अब इसका मल्टीप्लाई करते हैं, देखो two multiply two, four multiply two, eight, eight multiply two आपका सिक्सटीन मल्टीप्लाई टू कितना, थर्टी टू। तो यहाँ पे इसका Square root का वैल्यू कितना निकल कर आया दोस्तों, यहाँ पर आपका थर्टी टू निकल कर आया है। ओके, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों को इस video को शेयर कर दो। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल पर मूव करते हैं। देखिए हम बात करते हैं अपने अगले एग्जाम्पल की, तो वही अपना काम करेंगे, इसके प्राइम फैक्टर करना शुरू करेंगे। देखिए इसमें दो का डिवाइड किया, यहाँ पे कितना चार बार चला गया, उसके बाद छः बार चला गया, उसके बाद आपका जीरो एट टाइम चला गया, ठीक है। अब देखिए दोबारा हम इसमें दो का भाग देंगे, दो का भाग जा रहा है, ठीक है, कंप्लीट डिवाइड हो रहा है। तो यहाँ पे दो बार गया, यहाँ पे तीन बार गया, जीरो और चार बार। दोबारा मैं दो का भाग दूंगा, एक बार गया, एक बार गया, पाँच बार गया, दो बार गया, दोबारा दो का भाग दूंगा तो कितना पाँच बार गया और आपका सात बार गया, छः बार गया, दोबारा दो का भाग दूंगा, दो बार गया, आठ बार गया और आठ बार गया, दोबारा दो का भाग दूंगा मैं, एक बार गया, चार बार गया, चार बार गया, दोबारा दो का भाग दूंगा मैं, सात बार गया और दो बार गया, दोबारा दो का भाग दूंगा, तीन बार गया, छः बार गया, दोबारा दो का भाग दूंगा, एक बार गया, आठ बार गया, दोबारा दो का भाग दूंगा, कितनी बार, नौ बार गया, नौ में तीन का भाग दिया, दो का नहीं जा रहा है कंप्लीट, देखिए तो तीन तीन पे चले जाएंगे हम, तीन में तीन का एक बार, जब हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है एक आने पर। अब आपके इसके Square root की वैल्यू क्या निकल कर आई है, देखिए यहाँ पर जोड़ा बनाएंगे, प्रत्येक जोड़े से उसको एक बार बाहर ले लेंगे, ठीक है। ये आपका अगेन दो का दो के साथ जोड़ा, ये दो का दो के साथ जोड़ा और ये दो का दो के साथ जोड़ा और ये तीन का तीन के साथ जोड़ा। अब इनका गुणा करते हैं, देखिए यहाँ पर यह कितना आठ मल्टीप्लाई दो सोलह, सोलह मल्टीप्लाई दो बत्तीस और बत्तीस मल्टीप्लाई आपका तीन कितना आ जाता है दोस्तों, छिन्नवे आ जाता है। यानी इसका आपका Square root यानी वर्गमूल का वैल्यू कितना निकल कर आया है, 96 निकल कर आया है। तो यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण बात क्या लगी, ये आपको अभाज्य गुणनखंड करने आने चाहिए, इनकी आपकी अच्छी प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो फिर तो क्या है, आपका अभाज्य गुणनखंड होते ही इनके दो दो संख्याओं के जोड़े बनाने हैं और प्रत्येक जोड़े से एक बार संख्या को बाहर लेना है, ठीक है, ओके। फिर इनका आपस में गुणा करना है और तो हमारा वैल्यू आ जाता है। देखिए हम अपना अगला एग्जाम्पल करते हैं, इसमें हमें क्या मिला है, इसके हम क्या करना शुरू करते हैं, फैक्टर करना शुरू करते हैं। तो हम स्पष्ट देख पा रहे हैं कि आपका दो से तो डिवाइड नहीं होगा क्योंकि इसका यूनिट डिजिट क्या है, यहाँ पर नौ है। हमें क्या चाहिए यूनिट डिजिट, जीरो दो चार छः आठ, इनमें से कोई चाहिए, वो तो नहीं है। तो हम किसके पास जाएंगे, तीन के पास जाएंगे। तीन का नियम देखेंगे, योग कितना होना चाहिए आपका, जो योग है वो क्या होना चाहिए, तीन से डिवाइड होना चाहिए। तो इनका योग करते हैं, ये कितना आठ और आठ सोलह, सोलह नौ पच्चीस, यानी आपका ये तीन से भी डिवाइड नहीं हो रहा है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर फाइव के पास जाऊँगा, सेवन का देखते हैं। तो इस प्रकार से देखिए थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड नंबर आ गया है, तो इसीलिए हम Square root निकालने के लिए मैक्सिमम टाइम किसको काम में लेते हैं, अपने long division method को काम में लेते हैं, क्योंकि उसमें आपको इतना ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता, डायरेक्ट आपका रिजल्ट मिलता है। और अभाज्य गुणनखंड से तो दोस्तों कोई छोटे मोटे question को सोल्व कर सकते हैं, इतना बड़ा question डील करना मुश्किल है। तो चूँकि ये मैंने long division method से सोल्व कर रखा है तो मुझे इसका पता है कि इसमें किसका डिवाइड जाएगा, नहीं तो आपको है जो बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि ये आपका डिवाइड होगा 67 से, जो क्या है आपका एक प्राइम नंबर है, यानी ये आपका 67 का स्क्वायर है, तो आपको वहाँ तक चेक करना पड़ेगा, यानी बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। आप इससे यदि ऐसे इनडायरेक्टली निकालना चाहें तो एक ये मान लो कि बहुत हार्ड वर्क का काम है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, देखिए इसमें 67 का डिवाइड करते हैं, तो आप चेक कर सकते हैं 67 का इसमें डिवाइड करके 67 टाइम ही जाएगा। आ, कितने बार जाएगा दोस्तों, 67 टाइम जाएगा। तो इसको देखिए 6 से मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पर आपका सात संग बयालीस, चार कैरी चला गया, छत्तीस चालीस, देखिए कितना आएगा, घटाएंगे तो आपका यहाँ घटेगा ऐसे, देखिए यहाँ से छः आ गया, चार आ गया, ये नौ यहाँ आएगा। अब की बार इससे किसको सात से मल्टीप्लाई करना है, सातों सात ही पचास, चार कैरी चलेगा, बयालीस और छियालीस, कितना सात बार, देखिए रिमाइंडर जीरो आ रहा है। सिक्सटी सेवन से कंप्लीट डिवाइड हुआ है, जितने टाइम डिवाइड होता है इसको यहाँ पर लिखते हैं। सिक्सटी सेवन आपका एक देखिए प्राइम नंबर है। अब प्राइम नंबर की आप जांच kaise kare कि आपका दिया गया नंबर प्राइम है, तो इसका मैं तरीका बता देता हूँ। ये वन आ गया, तो यहाँ पे हम जोड़ा बनाएंगे, जोड़े से एक बार बार लेंगे तो ये कितना सिक्सटी सेवन आ रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम अपना ऐसा काम करते हैं, प्राइम नंबर चेक करने के लिए हम देखते हैं कि इससे बड़ा कौन सी संख्या का स्क्वायर है। तो देखिए इससे जस्ट बड़ा होना चाहिए, बहुत बड़ा नहीं। तो मैं देखता हूँ आठ का स्क्वायर चौंसठ होता है, नौ का स्क्वायर क्या है आपका इक्यासी है, तो इसको नौ को लूँगा, ठीक है। किसको लिया दोस्तों हमने, नौ को लिया, इसके बराबर या इससे बड़ा होना चाहिए, ये नियम होता है। अब देखिए नौ से जो छोटी आपकी प्राइम संख्याएं हैं, अभाज्य संख्याएं कौन है, तीन पाँच सात, इनमें से यदि किसी से ये डिवाइड नहीं हो रहा है, इसका मतलब ये सिद्ध हो जाता है ये आपका प्राइम नंबर है। ओके, तो ये दोस्तों देखिए दोस्तों थोड़ा मैंने डिफिकल्ट एग्जाम्पल लिया, तो मेरा तो आपको राय यही रहेगा कि long division method सीखे, छोटे मोटे नंबर के लिए काम करता है, बाकी बड़े नंबर जैसे अभी यहाँ पे हम क्या गए, फंस गए, ठीक है। video पूरा देखा, धन्यवाद। अगले video में फिर मिलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना, video को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा।